हेलो दोस्तों, आपके अपने channel Ajay tailors online tailoring classes में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम सीखेंगे प्लेट वाली पैंट में सामने वाली straight pocket, सीधी पॉकेट कैसे बनाते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, ये पॉकेट क्लॉथ है जिसमें मैंने एक तरफ कनारी और दूसरी तरफ कपड़ा लगा लिया है पेंट का। अब देखते हैं कैसे बनती है जेब। इसको पहले दोस्तों, पहले इस कपड़े को ऐसे सील लेते हैं और जो निचला जो जिस पे कपड़ा लगाया है वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा बड़ा रखते हैं जो मैंने रखा है, और ये कनारी लगाई है उस भाग को थोड़ा सा आधा इंच छोटा रखते हैं। इतना छोड़ना है दोस्तों, आधा इंच बड़ा रखना है उस पार्ट को। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं दोस्तों, वो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। अब इसको फोल्ड करके इस पे ऐसे सिलाई लगा देनी है दोस्तों, जैसे मैं लगा रहा हूँ, ये देखिए। और इसको भी ऐसे ही थोड़े से गुटके लगा लेंगे यहाँ पे ताकि खिंचाव नहीं मारे कपड़ा। अब इसको भी ऐसे फोल्ड करके इस पे भी इसी तरीके से सिलाई लगा देंगे दोस्तों। अब दोस्तों ध्यान से देखिएगा मैं कैसे करता हूँ। ये वो पार्ट है जो मैंने दोनों पार्ट को जोड़ लिया है। ये यहाँ से यहाँ तक बनेगी अपनी। जो बीच में जो सिलाई दिख रही है आपको, ये कच्ची सिलाई है, इसके बीच में ये खुल जाएगी बाद में। अब देखिएगा दोस्तों, ये देखिए, ये साढ़े छः छः इंच की आप बना सकते हैं। पीछे ये कच्ची सिलाई है दोस्तों, इतनी दूर की, ये इतनी दूर की कच्ची सिलाई है। ये मैं आपको बाद में खोल के भी दिखा दूंगा, ये खुल जाएगी ये जो सिलाई है। अब दोस्तों इस किनारी वाले भाग को, जो छोटा पार्ट है, इसको ऐसे रख के, ये ऐसे रख के कपड़े को, पैंट को, और इस पे यहाँ पे।
सिलाई लगाएँगे दोस्तों। ये देखिए ऊपर से पूरा इसके बराबर करके, और ये जितनी जेब है वहाँ से स्टार्ट करेंगे सिलाई लगाना। ऐसे दोस्तों एक पैर की सिलाई आएगी दोस्तों ये। ये देखिए ध्यान से जैसे मैं लगा रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मैं ऐसे ही tailoring से रिलेटेड वीडियो डालता रहूँगा। दोस्तों थोड़ा ध्यान दे के देखिएगा। अब इसके ऊपर जो पार्ट जोड़ा है उसको ऊपर एक सिलाई और लगा देंगे। ये देखिए ऐसे अभी जिस पार्ट को जोड़ा है पॉकेट क्लॉथ के, उसी के ऊपर एक सिलाई लगा देंगे ऐसे। ध्यान से देखिएगा दोस्तों। ये देखिए इसके ऊपर ये यहाँ पे सिलाई लगा दी गई है। अब देखिए दोस्तों ये ऊपर हम यहाँ पे एक पैर की सिलाई लगाएंगे दोस्तों। देखिएगा थोड़ा सा यहाँ पक्का करके जितनी बड़ी जेब लगानी है हमको, ये देखिए ऐसे सिलाई लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों ये सिलाई लग चुकी है। अब हम ये जो दूसरा पार्ट है क्लॉथ कपड़े का, उसको जोड़ेंगे पेंट से। देखिए दोस्तों ये जो बड़ा पार्ट था उस पार्ट को जोड़ेंगे। अब, अब देखिए यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे, इसके भी एक पैर जितनी सिलाई लगाएंगे। दोस्तों वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आपको अच्छे से समझ।